मेरा नाम डॉक्टर कुशाल सिंग मैता मैं उद्यान विकास अदिकारी रोडू वेकारी रत हूँ आज हमाचल सरकार और भारत सरकार की योजनाओं को धरातल पुतारने के लिए हमारे साथ थे इंडस्ट्री विभाग से जियम योगेश गुपता जी और किशी विग्यान केंदर से डॉक्टर नरेंदर कायच जी और हमारे बागवान जुबल, रोडू, छवारा, रांपूर, शेत्र से लगवग 200 यहां पे एकत्रित हुए क्योंकि हमारी स्कीम है कि मार्केटिंग कैसे करनी है अच्छी मार्केटिंग के लिए सबसे जरूरी है कि वागवान के पास या अपना नीजी स्टोर हो या वो किसी और्गनाईजेशन जिसने स्टोर बनाया है उसके स्टोर में अपना सेव रख सके सबसे बहुत बढ़िया तो यह कि अपना नीजी सोटे स्टोर हो जिसमें modular store के बारे में आज यहाँ पे जानकारी blue star वालों ने दी और हमने cool crop वालों ने दी और हमारे राजीव जीरे जो CA store से आये थे उन्होंने दी कि छोटे स्टोर किस तरह से लगाएं और उसमें बागवा बागवनों के लिए हैं तो यह इस scheme के बिश्तित जानकारी है तो आज का यह शिविर था यह सफल रहा इसके लिए मैं सभी पत्रकार बंदों का और यूट्यूबर्स का और यहां पे आये बागवनों का तह दिल से शुक्रियादा करता हूं और उमीद करता हूं कि आने वा बनाने के लिए लोग रखे हैं जिसमें इसकी फीस भी सरकार खुद देती है अगर कोई भी scheme बनानी है उसकी DPR बनाने के लिए उसमें सरकार की तरफ से यह पैसा दिया जाता है बागवनों को कुछ भी नहीं देना बागवनों को सिर्फ मात्र एक अपना जमीन जहां पे य 20% मैचिंग राड पे देता है उसी तरह से जो इंडस्ट्री रिपार्मेंट है वो भी 60 लाग तक का अनुदान जो है 75% के इसाब से पूट प्रोसेसिंग में दे रहा है जिसके लिए आज यहां पे जीम साब योगेश गुता जी ने खुद अपने इससे बागवनों के बी जो मार्किटिंग है वो MRP पे करेगा जिस भाव में वो बेचना चाहेगा जब मार्किट में डिमांड होगी तभी स्टोर से निकालेगा और तभी बेचेगा क्योंकि अगर देखा जाए पूरे देश में जो सेब है सबसे मेंगा बिकता है कंजूमर सबसे मेंगा 200 रुपे से लेकर के 500 रुपे केजी तक खरीदता है और अगर बागवान बेचता है उसका एबरेजन प्राइस 50 रुपे से उपर कभी भी नहीं मिला है तो इतना बड़ा डिफरेंस क्यों है और इसको कैसे ठीक किया जाए इसके लिए एक मातर विकल्प है कि जब तुडान करते हैं बागवान अपना सेव स्टोर में डाले और जब मार्केट में डिमांड हो और जिस बाव में वो बेच सकता है उस बाव में बेचे धन्यवाद